Love Infinite में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? बहुत अच्छे होंगे, फर्स्ट क्लास होंगे, मज़े में होंगे। तो चलिए 2020 में आपके लिए क्या लिखा है देखते हैं। आज आप क्या सोचते हैं और आपके पर्सन क्या सोच रहे हैं, और अगर आप किसी मुसीबत में हैं ऑलरेडी तो उससे आपको कैसे निकलना है, इसके बारे में आज थोड़ा सा बात हो जाए। ये ध्यान रख लीजिएगा कि ये जनरल रीडिंग है। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे व्हाट्सएप पे कॉल कर सकते हैं या मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पर जाके कांटेक्ट कीजिए। जनरल रीडिंग में आर्कएंजल माइकल प्लीज़ हेल्प करें, जो भी अभी अपने बारे में और अपने पर्सन के बारे में सोचना चाह रहे हैं, जानना चाह रहे हैं, तो उनके लिए क्या गाइडेंस निकल कर आती है। रैंडमली सेलेक्ट करूँगी। Okay, the first card is four of swords. हाँ, कुछ ना कुछ तो मुसीबत है जिसके बारे में आप ओवर थिंकिंग कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करने की ज़रूरत नहीं होती वैसे तो, लेकिन फिर भी आप ना चाह के भी सोच रहे हैं, दिन रात सुबह शाम आपके दिमाग में वही चल रहे हैं। हाँ, और आपका नो कांटेक्ट जोन भी है, आप किसी भी तरह से बात नहीं कर पा रहे हैं, कोई भी बात करने चाह रहे हैं लेकिन वो एग्जैक्टली बात नहीं हो पा रही है कि क्या करना चाहिए। यहाँ पर यही गाइडेंस आती है कि आपको थोड़ा सा बैलेंस होना चाहिए। बैलेंस इन द सेंस कि उनसे कांटेक्ट ना करें तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि बार बार कांटेक्ट करके थोड़ा मुसीबत आ ही जाती है, दूसरा इंसान परेशान भी हो सकता है। तो यहाँ पर गाइडेंस यही आ रही है कि आपको थोड़ा अपने माइंड को, अपनी बॉडी को और अपनी सोल को बैलेंस करने की कोशिश है। ये, ये ट्रायंगल ऊपर की तरफ जा रहा है, अपवर्ड ट्रायंगल है, ये आपको शो करता है कि आपकी अपनी ऊर्जा को ऊपर की ओर लेके जाना है। आपकी जो भी एनर्जी है उसको ऊपर की ओर लेके जाइए, ईश्वर की तरफ ध्याइए, ईश्वर को ध्याना शुरू कर दीजिए। अगेन स्वॉर्ड्स, बहुत स्वॉर्ड्स हैं, बहुत गाली गलौच या अब्यूजिंग नेचर रहा आप दोनों में, आप दोनों के बीच में, या किसी और ने कुछ ऐसा किया। बहुत सारी स्वॉर्ड्स हैं, बहुत सारे ताने हैं, बहुत सारा इस तरह के वर्ड्स हैं जो आप दोनों ने एक दूसरे से कहे या किसी और ने आपके लिए कहे, आप दोनों के लिए कहे। लेकिन सिक्स ऑफ स्वॉर्ड्स यही कह रहा है कि हाँ, आगे बात हो सकती है और यहाँ पर उनके बोलने के या आपके बोलने के तरीके में चेंज आ सकता है। हाँ, इसके लिए आपको करना क्या होगा, हर्मिट मोड में आना होगा। हर्मिट मोड एक नेगेटिव कार्ड नहीं है। हर्मिट कोड का, हर्मिट मोड का मतलब है कि आपको एकांतवास में चले जाना है, थोड़ा सोचना है, समझना है अपने बारे में, अपने पर्सन के बारे में कि एग्जैक्टली आपको करना क्या चाहिए। अ, इस रिश्ते में थोड़ा सा पॉज देना होगा। कुछ भी भाग भाग के ज़बरदस्ती करके नहीं होता ना। देखिए, प्यार तो है ना दोनों में, तो प्यार दोनों में है तो थोड़ा सा एकांतवास में दोनों ही चले जाएं तो ज़्यादा बेटर है। अगर दोनों ही थोड़ा सा एकांतवास में अपने आप को रख लें, आइसोलेशन में रख लें, तो समझ आ जाएगी आप दोनों को कि हाँ, आपकी गलती कहाँ थी और उनकी गलती कहाँ थी। अक्सर हम क्या देखते हैं, प्यार तो करते हैं लेकिन प्यार गायब कहाँ हो जाता है, जब हम दूसरे की गलतियाँ देखने लगते हैं कि उसने ये कहा, उसने वो कहा, उसने ये किया, उसने वो किया।
मैंने तो कुछ नहीं किया। हर कोई अपने आप को ये कहता है मैंने कुछ नहीं किया, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं अगर प्यार है तो गलती दोनों तरफ से होती है ना। प्यार भी दोनों तरफ से हुआ तो गलती भी दोनों तरफ से हुई होगी, इसी वजह से पता नहीं चल पाता कि गलती एक ही की है कि, देखिए अगर एक ही की है तो या तो वो बिल्कुल ही वो प्यार नहीं करते ऐसा पर्सन, लेकिन जो ये ये तो लवर्स कार्ड है, ये तो आपको शो कर रहा है कि आप दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, प्यार करते हैं तो एक कोई ना कोई तो गलती करता ही है ना, कभी ना कभी, तो चाहे शादी से पहले या बाद में कोई ना कोई तो गलती करता है, और इंसान गलतियों का पुतला है, हमें माफ़ भी कर देना चाहिए। आप ये नहीं सोचना चाहिए, फिर से शॉर्ट्स, ये नहीं सोचना चाहिए कि मुझे कोई रास्ता नहीं है, लेकिन आप यही सोच रहे हैं मैम फिर भी अकेले रहते हैं, मेडिटेशन में करते हैं, कहीं नहीं जाते, कुछ नहीं करते, कोई कुछ, कुछ उनको फॉलो नहीं कर रहे, मेंटली चेंज नहीं कर रहे, फिर भी हमें रास्ता नहीं दिखाई दे रहा। देखिए रास्ता एकदम से नहीं दिखता है, मेडिटेशन के बाद भी एकदम से रास्ता नहीं दिखता है, थोड़ा टाइम लगता है। टेन ऑफ पेंटिकल्स पाने में टाइम लगता है, ठीक है ना। इसका मतलब है कि आप बहुत कुछ पाना चाह रहे हैं, पैसे से भी, प्यार से भी, प्यार भरे बोलों से भी आप बहुत कुछ पाना चाह रहे हैं। वन मोर कार्ड, लेकिन फिर भी जगलिंग कर रहे हैं। देखिए यहाँ पैसा भी चाहिए आपको, प्यार भी चाहिए, दोनों चीज़ें हैं। पैसा और प्यार के बीच में जंग छिड़ी हुई है आप दोनों की, पैसा और प्यार के बीच में जंग छिड़ी हुई है। तो क्या करना चाहिए आपको इस प्यार को पाने के लिए, इस लवर्स कार्ड को फिर से लवर्स में बन जाने के लिए आपको करना क्या चाहिए? अगर आप दोनों के बीच में इस तरह की बातें हो रखी हैं कि या तो किसी और ने आप दोनों के खिलाफ कुछ बोल रखा है, या फिर आप दोनों में ही बहुत ज़बरदस्त तरीके से वर्बल लड़ाई हो चुकी है, वर्बल लड़ाई बहुत भयंकर तरीके से हो चुकी है कि आपने कहा अब मैं भी नहीं छोड़ूंगी, उन्होंने कहा मैं भी नहीं छोड़ूंगा। <laughs> होता है, होता है, होता है, होता है, होता है, लाइफ में सब कुछ होता है। कोई बात नहीं, हो गया, गलती सबसे होती है, आपसे भी हुई, उनसे भी हुई, आप भी उनको माफ़ कर दीजिए, आप अपने आप को भी माफ़ कर दीजिए कि आपने उनको सहा इस तरह से, इतना गलत सुना उनके ज़ुबान से, जबकि दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं उसके बावजूद भी। तो कोई बात नहीं, होता है ना लाइफ में, माफ़ भी करना सीखेंगे तभी तो आगे बढ़ेंगे। तो गाइडेंस क्या निकल कर आती है आपके लिए? वाओ, टू ऑफ वांड्स, अगेन swords, ओह इतनी सारी स्वॉर्ड्स आपके उसमें तो सारे के सारे स्वॉर्ड्स निकल कर आ गई। बहुत बातें हुई हैं, मुझे लग रहा है इतना ज़बरदस्त हुआ है कि आप सोच रहे हैं नहीं यार मैंने इस आदमी से प्यार कैसे किया, वो भी सोचते हैं मैंने इससे प्यार कैसे किया, कैसे मैं उससे मिल गया, मैं उसके प्रति कैसे अट्रैक्टेड हो गया, ये क्या हुआ, क्यों हुआ, कैसे हुआ। अगर ऐसा कुछ हुआ और उन्होंने कहा कि <clears throat> निकल जाओ यहाँ से, निकल जाओ मेरी लाइफ से, ये इतना इतना गंदा कि आपको लगा कि सब ख़त्म, सब ख़त्म, अगर आपको ऐसा लगा तो गाइडेंस आपके लिए ये निकल कर आ रही है। वन मोर कार्ड, ए हे, देखिए वन मोर कार्ड में निकल कर आए ना, टू ऑफ वंड्स, मतलब यहाँ आप ये चाह रहे हैं कि रास्ता तो बहुत लंबा है, प्यार हम दोनों करते हैं, आगे हमने जाना है, लेकिन शुरुआत में ही लड़ाई हो गई, शुरुआत में ही ऐसा लग रहा है कि शादी तो छोड़ो, ये डिवोर्स भी होने को हो गया, ये क्या हो रहा है, मतलब समझ नहीं आ रहा है हम कहाँ कौन सी स्टेज पे खड़े हैं। किसी को कुछ पता है, किसी को नहीं भी पता है हमारे रिलेशनशिप के बारे में, तो इसलिए आपको लग रहा है कि पता नहीं हम आगे भी जा पाएंगे कि नहीं, अभी तो ज़िंदगी बहुत आगे पड़ी है, लेकिन जा पाएंगे कि नहीं। तो गाइडेंस आपको यही मिल रही है कि आप थोड़ा सा पॉज लीजिए, दूर से देखिए अपनी ज़िंदगी को, थोड़ा सा दूर से देखना सीखिए। फाइव ऑफ सॉर्ड्स यही कहते हैं कि आप किसी, देखिए आप दोनों चाहे कितना ही लड़ते हैं, कितना ही एक दूसरे को अब्यूज़ करते हैं, वर्बली लड़ाई आपकी बहुत जमकर तगड़ी लड़ाई होती है जिसमें कि सब कुछ होता है, ठीक है, और ना सुनने और कहने लायक बातें हो जाती है। तो अगर इतना सब कुछ हो गया तो गाइडेंस आपके लिए ये आ रही है कि आपको अब चुप हो जाना चाहिए, क्योंकि दूसरे लोग भी आपके बारे में फिर कहने लग जाएंगे। अगर आप दोनों इसी तरह से करते रहेंगे तो बात बाहर जाने में देर नहीं लगती, क्योंकि आप दोनों जब बोलेंगे तो किसी थर्ड पर्सन को अपने दिल का बोझ भी तो हल्का करने जाएंगे कहीं। जब किसी और को आप बोलने जाएंगे कि सुनो उन्होंने ना मुझे मेरे साथ ऐसे किया, वो भी कहेंगे देखो मेरी तो ऐसी है ये, तो बात तीसरे कान तक गई, बात फिर सब जगह फैल गई। और जब फैलती है तो वही लोग आपको कहते हैं कि है, कैसे कैसा जोड़ा है, कैसा कपल है ये, देखो कैसे लड़ते रहते हैं। अगर इस तरह से अगर आप दूसरे लोग आपको इस तरह से कहने लगें तो गाइडेंस आपको यही आ रही है कि अब आपका टाइम आ गया है चुप रहने का, एक्शन लेने का। बेकार में आर्ग्यूमेंट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर फिर से गाइडेंस आ रही है प्रिंसेस ऑफ सॉर्ड्स कि आपको अपने आप में चुप रहना होगा। अगर आप फीमेल हैं और आप सुन रही हैं तो पहले आपको चुप रहना होगा। देखिए मेल, मेल बॉडी का काम ही यही होता है कि डोमिनेट करना, झुकाना, तड़पाना, परेशान करना, और होता है अ-, अक्सर का होता है, मतलब 99% का होता है, कोई 1% ही होता है साधु परमात्मा महात्मा जो इस तरह से बिहेव कर पाते हैं या फीमेल एनर्जी में होते हैं या उस फीमेल की फीलिंग्स को समझ पाते हैं, ठीक है ना। तो चाहे कितना ही प्यार करते हो आपको, वो कुछ ना कुछ तो बोलेंगे ही, वो मेल बॉडी में है, वो कुछ ना कुछ तो बोलेंगे ही। वो पूरी सोसाइटी से, दुनिया से लड़ते हैं, दुनिया से डील करते हैं, सौ तरह की बातें रोज़ सुनते हैं, सौ तरह के ख़राब रिश्तों को भी रोज़ सुनते हैं, दिमाग उनका हौच-पौच हुआ रहता है। तो उनको लगता है कि अगर आपने फिर से कोई ऐसी बात कह दी, अ, या कमिटमेंट मांगा या कुछ भी ऐसा कि आप जो चाहती हैं वो आप कह रही हैं ना, ये करो वो करो, ये होना चाहिए वो होना चाहिए, वो इतना पजल हो जाता है कि सारी दुनिया का गुस्सा आपके ऊपर निकालते हैं।
देखिए, सभी मेल को मैं ये नहीं कह रही कि बुरे होते हैं, मैं ये कह रही हूँ कि इतना ज़्यादा बर्डन हो जाता है ना कि घर में अगर कोई फिर कुछ कहे सही बात भी, तो वो सारा गुबार कहाँ फट पड़ता है उस पर जो उनको सुनता है, जो उनको प्यार करता है। तो जो आप जिनको प्यार करते हैं ना, तो लड़ाई भी वहीं होती है। कहते नहीं है जहाँ प्यार होता है वहीं लड़ाई होती है, तो लड़ाई भी वहीं होती है जहाँ बहुत ज़्यादा प्यार होता है। तो सारी दुनिया का गुस्सा आपके ऊपर निकल जाता है, लेकिन फिर वो रिग्रेट भी तो करते हैं, मन ही मन सोचते भी तो हैं, तभी तो आप दोनों के दिल टूट जाते हैं। तभी तो ये होता है कि उन्होंने मुझे ऐसे कहा, ऐसे क्यों कहा। तो जिसने कहा, जो आपको प्यार करते हैं, तो वो भी तो तड़प रहे हैं, वो भी तो परेशान हो रहे हैं ना। आप ये क्यों सोचते हैं कि उन्होंने कह दिया वो हो गए जी बुरे इंसान हो गए, अब तो बस कट। ऐसा नहीं है। प्यार बहुत है, फिर भी वो कहते हैं कुछ सोसाइटी का हो जाता है, कुछ हमारी अपनी सोशल कंडीशनिंग ही ऐसे हुई होती है कि हम संभाल नहीं पाते हैं। बहुत अच्छे रिलेशनशिप हमने कहाँ देखे होते हैं। हमारे पेरेंट्स हमें, हमारे दादा दादी या हमारे फ्रेंड्स या उनके दादा दादी या उनके पेरेंट्स या उनकी सिस्टर्स या उनका घर, कहाँ सबको आपको दिखाई देता है या सुनने में आता है वाह सब कुछ ब्लॉसम ही ब्लॉसम हो रहा है, मज़ा आ रहा है, सब कुछ बहुत अच्छा है। जिनको आप करीब से जानते हैं उनको आप समझते होंगे ना कि वो उनकी लाइफ में, देखने में सबकी लाइफ में बहुत अच्छा होता है। आप किसी गैदरिंग में जाते हैं, पार्टी में जाते हैं, सारे कैसे सजे धजे और स्माइलिंग फेस के साथ आते हैं। इवन आप भी अंदर इतना कुछ चल रहा होता है कन्फ्लिक्ट, अंदर सब कुछ बातें चल रही होती है, किसी से कह नहीं सकते, लेकिन जाते हैं ना हंसते मुस्कुराते हुए। तो ऐसा ही सबका हाल है, सिर्फ आपका हाल नहीं है, आप ऐसा हाल सबका है। तो ऐसे ही आपके पर्सन का भी है, लेकिन प्यार तो करते हैं ना वो। तो यहाँ गाइडेंस आ रही है, अगर वो प्यार करते हैं तो प्लीज़ उनको भी थोड़ा सा टाइम दीजिए, थोड़ा डिवाइन टाइम का भी वेट कीजिए, क्योंकि डिवाइन टाइम कह रहे हैं आपको कि आप जो सोच रहे हैं वो अच्छा ही होगा। उसकी तरफ से बिग यस आ रखी है। तो बिग यस जब आपके लिए है ही तो आपको परेशान सॉरी परेशान होने की ज़रूरत ही नहीं है। बॉटम ऑफ द डेक क्या है? सिक्स ऑफ पेंटिकल्स। थोड़ा सा ध्यान रखें अपने पैसे का, अपनी ऊर्जा का, अपनी सैक्रल चक्रा का। ऑरेंज ऑरेंज कलर है इसलिए कह रही हूँ। और थोड़ा सा मेडिटेशन में बैठिए, थोड़ा अपना अपने सारे चक्रों को बैलेंस करने की कोशिश कीजिए किसी भी माध्यम से। हीलिंग लीजिए, कहीं से देखिए, कहीं से सीखिए, एकांत में बैठिए, तभी आपका प्यार आपके पास वापस आ पाएगा। ठीक है, एंजलिक गाइडेंस भी ले लेते हैं आपके लिए कि अगर ऐसा ही हो रहा है तो ठीक है, हाँ आपको आंसर भी मिल गया कि हाँ हमारा प्यार हमारे पास वापस आएगा। कितना भी वो हमें कुछ भी गंदा से गंदा कह लें, लेकिन दिल तो उनका भी टूटता है। अगर कोई किसी को प्यार करता है, मान लीजिए आप भी तो प्यार करते हैं ना, आपने भी उनको गलत बोला तो मन दुखता है ना आपको। आपको ये इसमें विजय तो नहीं प्राप्त होती ना, ऐसा तो नहीं लगता कि यस I am, मैं जीत गई, मैं जीत गई, नहीं ना, बुरा लगता है ना, रोते हैं ना आप, तो क्यों रोते हैं? इसीलिए रोते हैं क्योंकि आपको बुरा लग रहा है। तो ऐसा ही उनको भी लग रहा है क्योंकि वो आपसे प्यार करते हैं, ये फैक्ट है। और एंजल्स कह रहे हैं कि ऐसा ही कीजिए, अपने आप को थोड़ा सा ध्यान दीजिए। अब एंजलिक गाइडेंस और परफेक्टली ले लेते हैं।
मिस्टिक हीलर, देखिए हीलर की ही बात आ रही थी और हीलिंग का ही कार्ड आ गया। Healing energy flows through you, आपके अंदर ही हीलिंग एनर्जी है। आप चाहे कहीं और से हीलिंग करवाइए, कहीं से देख के कीजिए, अकेले में बैठ जाइए, अपने आप से बातें कीजिए, विजडम, ज्ञान, रोशनी सब कुछ आपके अंदर है। थोड़ा सा चुप रहना सीखिए, थोड़ा सा उनको बोलना या तुरंत जवाब देना या आर्गुमेंट करना या एकदम से रिस्पॉन्स देना, ये थोड़ा सा कम कर दीजिए। जिस दिन से आप कम करना शुरू करेंगे ना, उसी दिन से आपकी लाइफ चेंज हो जाएगी। आपको अपने आप में ही फ़र्क नज़र आने लगेगा और आपको खुद को ये लगने लगेगा कि आप तो खुद ही एक हीलर हैं, आप तो खुद ही एक हीलर हैं, कहीं और जाने की ज़रूरत ही नहीं। आपके अंदर ही सब कुछ है, सारी रोशनी आपके अंदर है, आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। You are the healer, mystic healer. आप समझ सकते हैं कि सूरज, चाँद, सितारे क्या हैं, मेरे अंदर वो चीज़ें क्या हैं जो मुझे रोकती हैं फ्री होने के लिए। वो ज्ञान आपके अंदर भरपूर भरा हुआ है, बस आपको देखने की ज़रूरत है। थोड़ा मुश्किल होता है स्टार्टिंग में, बहुत थोड़ा कह रही हूँ, बहुत मुश्किल होता है, बैठा ही नहीं जाता है। पहले तो बॉडी थकने लगती है, बैठा ही नहीं जाता है तो, लेकिन फिर भी ज़बरदस्ती करके तो देखिए। जब अभी तक ज़बरदस्ती आपने सब कुछ करने की कोशिश करी, कुछ नहीं हुआ ना, एक बार ज़बरदस्ती अपने आप करके देखिए, अपने आप के लिए बैठ के देखिए, एकांत में जाके देखिए। डर लगता है अकेले में बैठने से तो भी बैठ के देखिए, क्योंकि डर के आगे जीत है। Thank you so much for watching.